अबस्कार आपने देखना शुरू कर दिया है दाइंगल और मैं हूँ आपके साथ शवी अवस्ती चलिए सबसे पहले नज़र डालते हैं आज की सुर्कियों पर स्वास्ते मंत्राले ने कोविड-19 को लेकर की प्रैसवारता कहा भारत में 86% कोरोना के सिर्फ 10 राज्यों तक सीमित कॉंग्रेस आलकमान का बड़ा फैसला बागी सचिन पाइलेट पर गिरी गाज उप मुख्य मंत्री और प्रदेश अध्यक्षपत्ति किया निश्काशित डोटासरा बने PCC चीब मुख्य मंत्री अशोग गैलोट ने सियासी घटना करम पर भाजपा को लिया आडे हाथ कहा बीजेपी की चाल समझ चुकी जनता छे मैने से चल रहा था शड़े अंत्र राजिस्तान के घटना करम को लेकर भाजपानी की प्रेसवारता प्रदेश अध्यक्षपतिश पूनिया बोले कॉंग्रिस की विदाई का समय आ गया है केंद्रिय स्वास्ते मंत्राले गिरी मंत्राले और ICMR ने सयुक्त रूप से प्रेसवारता की इस दोरान देश में कोरोना की स्थिती पर प्रकाश डाला गया और कोरोना जान सम्बंदी जान करी दी गई स्वास्ते मंत्राले की ओर से राजिश बूशर ने कहा कि भारत में कोरोना वाइरस नियंत्रेंट की स्थिती काफी बेतर है उन्होंने कहा कि देश में कोरोना के कुल मामलों में से 86 फीज़ी सिर्फ 10 राज्यों तक सीमित है इन्में से 2 राज्य, महाराज, चौ तमिल लाडू में 50 फीज़ी मामले है प्रैसवारता में कहा गया कि देश में कोरोना से ठीक होने वाले लोगों की संख्या बढ़ गई है बिहार में कोरोना के करण हालाद बिगड रहे हैं जिसे देखती हुए सरकार ने बड़े कदम उठाए हैं सरकार ने पूरे प्रदेश में फिर से 15 दिनों के लिए पूर्ण लॉगडाउन का एलान किया है इस पार कम्पलीट लॉगडाउन की अवधी 16-31 जून तक की होगी राजय क्योब मुख्यमंत्री सुशिल कुमार मोती ने इसकी जानकारी दी उन्होंने बताय कि नगन निकाय, जिला, मुख्याले, अनुमंडल और प्रखण मुख्याले 15 दिनों के लिए लॉगडाउन रहेगा डिपिटी सीम ने बताया कि 16-31 जूलाई तक के लॉगडाउन के लिए नई काइडलेन जारी की जा रही है CBSE 10-2 परिक्षा का परिणाम बुद्वार को गोशित करेगी, इसकी जानकारी HRD मंत्री रमिश पोकरियाल ने दी त्वीट कर कहा कि CBSE के 10-2 कक्षा के नतीजे कल जारी होंगे मैं सभी विध्यारतियों को शुब कामना देता हूँ, गोड़तलब है कि इसके पहले सुमवार को CBSE ने 12-2 कक्षा के नतीजे गोशित किये इस साल CBSE के 12-2 कक्षा के रिजल्ट की मेरिट जारी नहीं की गई है हाला कि अभी ये जानकारी नहीं मिली है कि 15 जुलाई को CBSE किस वक्त 10-2 कक्षा के नतीजे जारी करेगी HRD मंत्री ने भी रिजल्ट के समय की जानकारी नहीं दी है सचिन पाइलेट के बैठक में नहीं आने के बाद पार्टी ने एक बड़ा फैसला किया है सचिन पाइलेट को कॉंग्रेस ने सभी पदो से हटा दिया है राजिस्थान के शुक गयलोज सरकार में उपमुखे मंत्री रहे पाइलेट के प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष का जिम्मा भी ले लिया गया है कॉंग्रेस के कई नेताओं ने पाइलेट को मनानी की बहुत कोशिश की मगर वो नहीं माने जिसके बाद कॉंग्रेस अलाकमान ने ये फैसला किया दिल्ली से जैपूर गए रटदीब सुर्जेवाला ने पाइलेट को हटाने का एलान किया उनकी जगे पर गोविन सिंग डोटासरा को प्रदेश कॉंग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया है सुर्जेवाला ने ये एलान करते हुए पाइलेट को खूब कोसा मीडिया के सामने सुर्जेवाला ने कहा कि सचिन पाइलेट और कॉंग्रेस के कुछ मंत्री और विधायत साथी भाजपा के शडेंत्र में उलच कर कॉंग्रेस की सरकार को गिराने की साजिश में शामिल हो गए है पहली बात शिरी सचिन पाइलेट जी को शिरी विश्विंदर सिंग जी को और शिरी रमेश मीना जी को उपमुख्य मंत्री और मंत्री पद के भार से फौरी तौर से मुक्त किया जाता है दूसरा हमारे बहुत तजर्बेकार और काबिल साथी जिनोंने किसान के घर में जनम लिया जो ओ बीसी से सम्मंदित हैं जिनोंने अपनी जमीन भी जोती और कॉंग्रेस की जमीन भी जोती जो एक कारेकर्ता के तोर पर जिला कॉंग्रेस कमेटी के अध्यक्ष के तोर से उठकर आए और आज राजस्तान की सिक्षा मंत्री के तोर पर सेवा कर रहे हैं गोविन सिंग दोतासरा जी को राजस्तान प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी का नया अध्यक्ष बनाया जाता है। इनकी जगे अब हेम सिंग शिखावत को सेवा दल का प्रदेश अध्यक्ष बनाया जाता है। उनको धन्यवाद देना चाहता हूँ कि मेरे जैसे चोटे से कारिया करता हूँ कोॉंग्रेस पार्टी ने और आला कमान ने जो इजद बक्सी है, जो जिम्यदारी दी है, मैं समझता हूँ कि मेरे लिए इससे बड़ा कोई सोभगय कविसे नहीं हो सकता। मैं कॉंग्रेस की विचार धारा को आगे बढ़ाने के लिए कॉंग्रेस के कारिया करता हूँ कि मैनत से जो राजस्तान में अशोग गैलोट जी के ने त्वित्यों में सरकार बनी है। मुखे मंद्रिय अशोग गैलोट ने राज जपाल कल राज मिश्र से मुलाकात की जिसके बाद उन्होंने मीडिया से भी बात की। मुखे में अशोग गैलोट ने राजपावन में राजपाल से मुलाकात के बाद कहा कि उनके पास पूर्ण भहुमत है। उनकी सरकार ने बीजेपी की साजश को नाकाम किया है। तब वो नहीं आए। उनके आरदस दो आना चाहते थे जो हमरे पार इतला आ रहे थी। उनके लिए सब पूरी का इंजराम है। और मोड प्रदेश चाहते हैं आरदसा प्रदेश को अंगरिका अद्ध्यके पहले थे ऑले ताफ उनके हाँ में कुछ नहीं है। उनके हात में कुछ नहीं है वो तो खुदी महां पर पूरी खुनबा जो है। वो भीजेपी के हातों में खेर लाहे। पीजेपी फिरस्ता है जिसरोड की फिरस्ता बीजेपी की है डिजुट मेंगेंट बीजेपी का है जो लोग मैनेजमेंट के लिए बार चाहे हैं वो जो मध्यपरी के वाद करें थे वो इन अब कर देंगें वो तीम आपर लग वह गया इस शुरूपना माँ पर पुरा खेच आप शूर सकते हैं एसे खेल के अंदर आखी में सरकार के सामनेशारा क्या है सरकार को गुर गवर्नेंस दे रही है जो मने वादा किया जनता से वादे दीभाए या इन जगड़ों पड़े रहे हैं राजस्तान की सियासत में आए बदलाव के बाद अब मंत्री मंदल विस्तार के कयास भी तेज हो गए हैं राजस्तान सरकार का मंत्री मंदल विस्तार सोले जुलाई को होगा ये कारेकरम शाम साड़े चार बजे राजभवन में होगा मंत्री मंदल में इस समय आठ जगे खाली हैं कयास लगाय जा रहे हैं कि इस मंत्री मंदल विस्तार में दो उपमोखे मंत्री बनाय जा सकते हैं इसके अलावा मंत्री परिशद में राजेंदर गुडा, नरेंदर बुडानिया, महिंदर जीत मालविया, खिलाडी बैर्वा, महादेव खंडेला, रामकेश मीना, शकुंतला, रावत, सहयम, लोड़ा और महेश जोशी को मंत्री मंदल में जगे मिल सकती है कॉंग्रेस में चल रहे सियासी संगराम के बीच, बीजेपी ने भी आज प्रैसवारता की, इस दौरा नेता प्रतिपक्ष गुलाब चंद कटारिया ने कहा कि कॉंग्रेस में फूट साफ तोर पर देखी जा सकती है अब यदि मुख्य मंत्री अपनी मंत्री मंदल का विस्तार करना चाहते हैं तो उन्हें अपने पहुमत साबित करना चाहिए अगर वेब बिना फ्लोर टेस्ट के ऐसा करते हैं तो उससे अच्छा संदेश नहीं जाएगा वहीं बीजेबी प्रदेश अद्यक्ष अतिशपूरिया ने प्रेस वारता में कहा कि कॉंग्रिस की विदाई का समय आ गया है कॉंग्रिस आजदेश में आप्रसंगिक हो गई है राजस्थान बड़ा प्रदेश था पी सी सी चीफ होने के कारेंट सेचिन पाइलेट का हग था वरिष्ट नेताव की उपेक्षा हुई है वहीं राजंदर राटोर ने कहा कि राजस्थान में आबादी के बाद सबसे बड़ा विगटन हुआ है अब राजस्थान में कॉंग्रिस टुक्रा टुक्रा हो गई है इस समय में जन्ता के हिसमें उसे दिनना करेंगे और आज भी उससे बाद नहीं आए आपने देखा होगा भी बीटीपी के विधायकों का वीडियो उन पर पिछले कई दिनों से पहरा और सब लोगों की हम लोगों की अपने खुद के लोगों की जासुसी फोन टेपिंग ये तादत में ही है लेकिन वो अपने छेतर में जा रहे थे पुलिस ने बजसलू की कि उनके दोदो मंत्री उनके पीछे तक गए उन्होंने का हम अपने छेतर में जाएंगे हम सुचन्द है हमारी पार्टी अलग है हम तो तटस्त है राश्ति द्यक्ष का पत्र भी दिखा है आज अब उन्होंने वीडियो जारी किया ताजगुमारोग विधायक ने सचिन पाइलेट को प्रदेश अद्यक्ष पद से हटा दिया गया है साथ ही उन्हें उप मुख्य मंत्री के पद से भी बरखास्त कर दिया गया है इस पूरे प्रकरण के बाद सचिन पाइलेट ने अपना ट्वेट करते हुए ये लिखा कि सत्य को परिशान किया जा सकता है पर आजित नहीं सचिन पाइलेट ने अपने ट्वेटर अकाउंट से उप मुख्य मंत्री पद और राजस्तान कॉंग्रेस अद्यक्ष की जगे टॉक से विधायक और पूर्फ मंत्री कर दिया यानि कि सचिन पाइलेट ने ही स्विकार कर लिया है कि अब ना तो प्रदिश कॉंग्रेस के अद्यक्ष हैं और नहीं उप मुख्य मंत्री है लेकिन अब भी वे खुद को टॉक विधायक बता रहे है राजस्थान में चल रही राजनेति घटना करम के बीच अब पुलिस अमला भी सतर्क हो गया है जिसे की राजस्थान में किसी भी तरह की कानून विवस्ता का उलंगन ना हो सके अतिरिक्त पुलिस महाने देश अक्सौरप शिरिवास्तव ने कहा कि खूफिया जानकारी और राजनेति घटना करम को देखते हुए राज्य भर में पुलिस अमले को सतर्क किया गया है उन्होंने कहा कि कानून विवस्ता बनाए रखने के लिए एक अदम उठाया गया है ताकि आम जनता को कोई परेशानी नहीं हो गुर्जर भहूले दोसा, अजमेर, भीलवाडा, धौलपुर, टॉंक, समेत कई अलाकों में कानून विवस्ता को बनाए रखने के लिए हाई अलर्ट जारी किया गया है डीजेपी भूपेंद्रे सिंग खुद इन अलाकों पर नजर बनाय हुए है जिलाए SP से पुलिस मुख्याले फीडबैक ले रहे है इस बुलिटिन में बस इतना ही आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले नमस्कार